Hi friends, very good morning to all of you. Once again I morning you guys. सुबह तो मुलाकात हुई थी, आधी मुलाकात हुई थी, आधी मुलाकात नहीं हो पाई थी, लेकिन अभी पूरी मुलाकात होगी। अभी हम लोग बात करने वाले Major Ports in India, ठीक है ना। अभी Major Ports in India हम लोग बात करेंगे एंड you know कि upsc के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे डिफरेंट एग्जामिनेशन में upsc को लेकर के Major Ports हमेशा आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिला है, ऑलमोस्ट रहता है। मतलब ये नहीं कहूँगा कि हर दिन हम हर बार रहेगा, but it is one of the favourite इलाका, uh, मतलब बोलते हैं एरिया जिसको बोलते हैं upsc का, जहां से क्वेश्चन टच कर सकता है। अब देखिए चाहे एनडीए हो, सीडीएस हो, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन हो, सीएपीएफ हो या फिर पीसीएस का examination, you definitely you will find questions from your from your, ठीक है ना। आपको यहां से प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा। Major Ports of India, यहां से प्रश्न आपको देखने को देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। So that is an important area. छोटा सा टॉपिक है, ये हम लोग कर लेंगे। अभी देखिए हमारा प्रयास क्या चल रहा है, अभी जो इन दो दिनों में हम लोगों ने करने का प्रयास किया है और जो अभी आगे थोड़ा सा प्रयास और करेंगे कि आप जो ऑफ द ट्रैक होते हैं, जो कुछ टॉपिक्स हैं जो जनरली आप लोग मेन कोर्स में नहीं करते हैं, तरीके से नहीं करते हैं, तो उन टॉपिक्स को हमें कर लेना। सुबह भी जो आज हमने टॉपिक करा है उसमें कहने के लिए जो मेन पासेस हैं वो पांच ही हैं, जो पांच ही हैं पासेस हैं, जो चार चार पासेस हैं जो हमें करना है, थालघाट, बोरघाट, जो है पालघाट एंड जो है सेनकोट्टा। लेकिन बीच में भी मैंने रीजनल जितने भी आपके पासेस थे उनको भी मैंने कवर अप करवा दिया है, ताकि अगर आप किसी स्टेट पीसीएस को भी दे रहे हैं तो आपका एग्जामिनेशन में ना छूटे। यानी कि अगर मैं बात करूं कि वो महाराष्ट्र को लेकर के है तो महाराष्ट्र में जितने भी पासेस है वो मैंने करवा दिया, गोवा को लेकर के, कर्नाटका को लेकर के, केरला को लेकर के, ताकि अगर आप कभी भी अपने स्टेट पीसीएस को भी दें तो भी वो आपके लिए कंफर्टेबल है। So that is my effort. इसका मतलब यह है कि मैं इन डेप्थ में उन सारी चीजों को कवर अप करने की कोशिश कर रहा हूं, ताकि आप किसी भी एग्जामिनेशन, चाहे वो स्टेट का हो या यूनियन का हो, आप उन प्रश्नों को आप देख सकते हैं, आप उनको हैंडल कर सकते हैं। So that was an objective of that. तो मुझे लगा था कई लोगों को शायद उसकी रिक्वायरमेंट नहीं थी, ऑफकोर्स नहीं थी, वो मुझे पता है, लेकिन जो आप स्टेट बेसिस पर्टिकुलर स्टेट में दे रहे हैं तो वहां से क्वेश्चन you could expect आप कर सकते हैं, राइट। आज ही अभी हम लोग Major Ports के बारे में बात करें तो हम लोगों ने ट्राइब्स किया कल, पोर्ट्स किया हमने, उसके बाद पासेस हमने कुछ, कुछ करें तो हमने एक रीजन स्पेसिफिक का पासेस किया है। अब हम लोग सारे पासेस को एक बार पूरे इंडिया का पासेस को भी करेंगे, तो that I will be doing on आप ऐसा हम लोग कोशिश करेंगे कि आपके ऊपर सारा का सारा कर लेंगे या यूट्यूब पे जैसा भी होगा we will do that, I will inform you. तो अब हम लोग सारे पासेस को कवर अप कर लेंगे। फिर Major Ports करें तो ये पूरे इंडिया में जितने भी Major Ports हैं, चाहे वो ईस्टर्न कोस्ट का हो या वेस्टर्न कोस्ट का हो, उन दोनों को हम लोग अभी कवर अप करने वाले हैं। So Major Ports, Major Ports में हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो प्रश्न पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि Major Ports में ये पोर्ट्स कहां पे लोकेटेड है, ये इतना इजी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। जनरली upsc क्वेश्चन किस तरीके के पूछते हैं, पूछता है, इस बात को समझ लीजिए कि कोई पोर्ट है, अगर उस पोर्ट से कोई भी अगर एक्सपोर्ट या इंपोर्ट अगर कुछ भी अगर चीजें हो रही हैं तो किस चीज में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट हो रहा है, ठीक है, या इसके अलावा कुछ उसका वहां पर जो लोकेशनल कोई एडवांटेज अगर है, लोकेशनल एडवांटेज इसको बोलते हैं, अवस्थिति का लाभ अगर उसके पास अगर है तो वो प्रश्न भी आपके लिए एग्जामिनेशन में महत्वपूर्ण हो जाता है। तो हम इसी डायरेक्शन में इसी के अलोंग इन प्रश्नों को देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग जब सारी चीजों को करेंगे, right sir and ma'ams. So फटाफट सभी लोग आ जाइए, कनेक्ट हो जाइए, पहले क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए, फिर अपनी क्लास को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। So Major Ports in India, आइए सर बात करते हैं। इससे पहले तब तक आप प्लीज क्लास को लाइक और शेयर कीजिए, प्लीज सभी को बताइए, इन्फॉर्म कीजिए कि क्लास अपनी शुरू हो गई है, ठीक है। अब ये देखिए, it's a brief introduction about your Pawan sir, छोटी सी जानकारी है। ये टेलीग्राम ग्रुप है, इस टेलीग्राम ग्रुप को पॉलिटी ग्रुप के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर लीजिए। ये हमारा Unacademy पे प्रोफाइल ऐप है, प्रोफाइल है, यानी Pawan dot Kumar dash nine zero zero three. मेरे प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए क्योंकि वहां पर sure shot for prelims subject wise चल रहा है। इकोनॉमी हमने खत्म कर लिया और मेरा मोस्ट प्रोबेबली कल हमारा इंटरनेशनल रिलेशंस भी खत्म हो जाएगा। इंटरनेशनल, आज भी इंटरनेशनल रिलेशंस की क्लास है और कल हम लोग, कल संडे को भी हम लोग ये क्लासेस करेंगे और कल संडे को भी आपकी ये क्लासेस खत्म हो जाएगी। और अभी हम लोगों ने आज से जो है इकोनॉमी खत्म हो गया तो उसकी जगह हम लोग इन्वायरमेंट शुरू करें। आज उसकी पहली क्लास होगी, एमसीक्यू की पहली क्लास, फर्स्ट क्लास होगी। क्लाइमेट चेंज वहां पे अभी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं क्लाइमेट चेंज को, ठीक है। मैंने ऐसे टेलीग्राम ग्रुप पे अपडेट भी कर दिया हुआ है, तो आप लोग देख लीजिएगा। सो क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज हम लोग करने वाले हैं, राइट। लेकिन आज 10 बजे दिन में नहीं हो रहा है, आज हम लोग 2 बजे दिन में कर रहे हैं। सो 2 बजे दिन में आज किसी कारण से बस हमने 2 बजे कर दिया था, तो अदरवाइज उसका टाइम फिक्स है सुबह 10 बजे और शाम के 7 बजे, ठीक है। सो Pawan dot Kumar dash nine zero zero three चल रहा है। पॉलिटी ग्रुप ये आपका टेलीग्राम ग्रुप है। अगर जो लोग पहली बार इस ग्रुप पे आ रहे हैं, यहाँ पर Unacademy के ऐप पे जा रहे हैं और जो फ्री कंटेंट मेरी फ्री क्लासेस को देखना चाह रहे हैं, तो इसको ये जो अनलॉक करने का कोड है, अनलॉक कोड है, वो है PAWAN10। अनलॉक कोड, कोड जो है ये है PAWAN10। और इनफैक्ट आपको अगर Subscription लेना भी है तो भी यही कोड होता है, PAWAN10 का काम आप करेंगे। ये रहा श्योर शॉट का फॉर प्रीलिम्स 2021, इसमें हम लोग अभी बात कर चुके हैं। इकोनॉमी हमारा कवर अप हो चुका है, इकोनॉमी we did. IR जो है वो चल रहा है, जो कि कल तक मेरे ख्याल से हो जाएगा। और आज से इन्वायरमेंट हम लोगों ने शुरू किया है, इन्वायरमेंट शुरू किया है, आज से हम लोगों ने इन्वायरमेंट शुरू किया है। आज की फर्स्ट क्लास होगी, फर्स्ट क्लास होगी आज at, uh, two P M, at two P M, ठीक है। अदरवाइज इसका टाइम जो है वो दस, सर टू पी एम, हाँ 10 बजे सुबह होते, बस only for today, only for today, today जो है ये 2 पी एम पे, अदरवाइज का जो टाइम होगा वो 10 ए एम पे हुआ करेगा, right sir and ma'ams. So ये हम लोगों ने कर दिया, राइट। चलिए अब ये देख लीजिए श्योर शॉट का जो प्रीलिम्स का प्रोग्राम है 10 बजे सुबह और 7 बजे शाम को हो रहा है, ठीक है। इकोनॉमी यहाँ खत्म हो गया, इन्वायरमेंट हम लोग शुरू करें, लेकिन आज की क्लास 2 बजे है और 7 बजे शाम को इंटरनेशनल रिलेशन चलेगा। आगाज फॉर upsc 2021 ये 4 बजे और 9 बजे चलता है हमारा मंडे टू फ्राइडे। 4 बजे हम लोग पॉलिटी, सात नौ बजे हम लोग जो बात करते हैं वो बात कर रहे होते हैं इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी के ऊपर। इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स का के साथ आपको पढ़ने का मौका है, ठीक है। और यहाँ पर ये 26 से नए बैचेज आपके शुरू हो रहे हैं, 26 से नए बैचेज आपके शुरू हो रहे हैं। इन बैचेस को देख सकते हैं और आपके इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स के साथ आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। You have the option to go for plus और आइकॉनिक, ठीक है ना। प्लस में क्या है कि आपके पास ये फीस स्ट्रक्चर है, सारी क्लासेस आपको मिलेंगी, आ, इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स पढ़ाएंगे, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस होगा, पीडीएफ होगा, लाइव टेस्ट एंड क्विजेस मिलेंगे। लेकिन अगर बात करें आइकॉनिक में तो आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगा, पर्सनलाइज्ड फीडबैक मिलेगा। तो ये आइकॉनिक का फीचर है। दोनों ही जगह PAWAN10 का कोड अप्लाई कर सकते हैं, जो भी आपको कोर्स लेना है वो आप ले सकते हैं। 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर का you will get 10% of the discount, right.
इसके अलावा 26 मई तक आपके पास क्या है, एक ऑफर वैलिड है। वो ऑफर क्या है कि 25% आपका ऑप्शनल पे अवेलेबल है, मतलब डिस्काउंट, और 10% आपके जीएस पे अवेलेबल है। तो अगर आप कॉम्बो का प्लान लेते हैं, कॉम्बो का प्लान लेते हैं यानी कि जीएस और ऑप्शनल दोनों लेते हैं, तो आपका 1 ईयर का फी ये इतना हो रहा है Unacademy की तरफ से, 2 ईयर का फी इतना हो रहा है। इसी तरीके से आइकॉनिक में 1 ईयर का इतना है, 2 ईयर का इतना है। और आप कहीं भी मेरा कोड लगाएं, PAWAN10 का कोड लगाएंगे, you will get further 10% discount. For further discount, further discount, for further discount you apply this code PAWAN10, you will get 10% of discount. तो ये आपका जो कोर्स होगा ये 51,000 का आ जाएगा और ये कोर्स आपका 74,000 का होगा। Accordingly you can deduct from there, ठीक है। So use this code PAWAN10, you will get further discount of 10%, right. अब आइए हम लोग बात करें Major Ports in India. जो भी Major Ports हमारे पास है इनके बारे में हमें डिस्कशन करना है। Major Ports in India, that is very important, ठीक है। Major Ports in India में हम लोग बात करेंगे। अब इसके इंपॉर्टेंस के बारे में भी हम लोग थोड़े से बात करें, इंपॉर्टेंस के बारे में भी हम लोग बात करेंगे Major Ports के बारे में। और आप जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन है हमारे लिए, हमारे लिए क्योंकि हमारा जो जितना भी, आ, जो, आ, ट्रेड होता है, ट्रेड वो मेरीटाइम ट्रेड ही होता है, हमारा मैक्सिमम मेरीटाइम ट्रेड होता है। तो डेटा के बेसिस पे हम लोग बात करेंगे और मैं आपको सलाह दूंगा कि एनसीईआरटी की जो किताब है, एनसीईआरटी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बुक है, उसको ही आप लोग कर लेंगे, ठीक है। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो बुक है India people and economy, India people and economy, उसको कीजिएगा। वहां पर आप देखेंगे इंटरनेशनल ट्रेड और दूसरा आपका कम्युनिकेशन, ये दो चैप्टर है, इन दोनों को करेंगे तो आपका ये जो पोर्शन होगा वो कवर अप हो जाएगा। So India people and economy twelfth standard की जो बुक है उस क्लास, उस किताब को आप लोग को कर लेना है, राइट सर्स एंड मैम्स। सो हम लोग उसी के अकॉर्डिंग अभी करने वाले हैं। आज ये देखिए दरअसल क्या है कि why it is important for us, पहले हम लोग इसके बारे में बात करें। तो देखिए अगर हम लोग बात करें तो इंडिया, पूरे इंडिया के बारे में अगर हम लोग बात करना शुरू करें तो आप देखेंगे क्या कि इंडिया के पास जो कोस्टल है, यानी कि आप देखेंगे कि ये जो है कोस्टल, ये जो इंडिया का जो कोस्टल है ये मोर देन 7000 किलोमीटर है। ये पूरा का पूरा कोस्टल है, यानी जितने भी स्टेट्स हैं ये। तो इंडिया अगर देखेंगे तो तीन तरफ से, वन साइड, टू साइड और ये थ्री इयर्स, सही थ्री साइड से पूरी तरीके से ओशन से कवर्ड है, ओशन से कवर्ड है। इसके बाद हमारे पास यहाँ पर कुछ जो है सो आर्चिप्लागो भी है। आर्चिप्लागो मतलब आइलैंड्स का ग्रुप भी है, चाहे वो लक्षद्वीप का हो या अंडमान निकोबार का है। तो आप देखेंगे कि ओशन हमारे लिए, यानी कि जो मेरीटाइम ट्रेड है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ मोर देन 7000 किलोमीटर का हमारे पास क्या है, कोस्टल लाइन है हमारे पास, मेरीटाइम लाइन हमारे पास अवेलेबल है। So it makes India very important for maritime trade, ठीक है, मेरीटाइम ट्रेड के लिए। तो आप देखेंगे क्या कि इंडिया में जो भारत में लगभग जो आपके पास जो पूरा का पूरा इंक्लूडिंग आइलैंड्स के बारे में बात करें, आइलैंड का मतलब हो गया कि अगर हम लोग बात करते हैं आ, लक्षद्वीप के बारे में भी और क्या कहते हैं अंडमान निकोबार बारे में भी, तो हमारे पास जो टोटल कोस्टल लाइन आता है वो 7517 किलोमीटर का आता है, 7517 किलोमीटर का। इन डेटाज को भी याद रखें, छोटे मोटे डेटाज हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन में आपको देखने को जरूर मिलेंगे, ठीक है ना। 7517 किलोमीटर का हमारे पास कोस्टल पूरा का पूरा इलाका है, कोस्टल इलाका हमारे पास देखने को मिलता है, राइट।
7517 किलोमीटर, राइट। इतना आपने देख लिया। तो अब इतना इसका इंपॉर्टेंस हो जाता है, including this Lakshadweep and this is your Andaman Nicobar island. इन दोनों को कवर करते हुए ये पूरा का पूरा जो हमारे पास है जो कोस्टल लाइन है वो 7517 किलोमीटर का है। So that makes it important for us, for India, कि हम क्या कर सके कि हमें अपना मेरीटाइम के ऊपर हमें फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम देखेंगे क्या, तो हमारे पास पूरे के पूरे इंडिया में लगभग 12 Major Ports हैं। एज पर मिनिस्ट्री रिपोर्ट अगर हम लोग बात करें और एज पर एनसीईआरटी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो एनसीईआरटी के बुक में भी आपको 12 Major Ports आपको दिखाई देंगे। और साथ ही साथ आप देखेंगे क्या कि जो मिनिस्ट्री की वेबसाइट है वहां भी आपको मेजर जो है 12 पोर्ट्स आपको देखेंगे, देखने को मिलेंगे। 12 Major Ports आपको देखने को मिलेगा, that is 12, 12 जो है Major Ports हमारे पास हैं, 12 Major Ports हैं, ये ध्यान में रखना है, 12 Major Ports हैं, 12 Major Ports as per ministry report. हम अभी 13 की बात नहीं कर रहे, हम लोग कर रहे हैं 12 की बात कर रहे हैं। अगर एनसीईआरटी की किताब देखेंगे तो आपको बताया जाएगा कि 185 मिनिस्टर जो है आपके पास माइनर जो है पोर्ट्स हैं, लेकिन आप मिनिस्ट्री के साइट पे जाएंगे, ministry of shipping and navigation को देख करके, तो यहाँ पर जो है सो 200 जो है माइनर पोर्ट्स आपको बताया गया है। एनसीईआरटी में 185 बताया गया है और जो मिनिस्ट्री के वेबसाइट पे है यहाँ पर 200 बताया गया है, ठीक है। मैं आपके लिए पूरी तरीके से रिसर्च करके चीजों को आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना, कि कहां पर क्या लिखा गया है and how you will have to handle the situation अगर क्वेश्चन आपके पास वहां पर अवेलेबल होता है तो। तो 12 Major Ports हो गए और 185 एज पर एनसीईआरटी आपके पास माइनर पोर्ट्स हो गए। और अगर हम लोग बात करें मिनिस्ट्री के पोर्ट की तो now it is 200, ठीक है। तो आप 200 के लिए जा सकते हैं, there is no problem in that, ठीक है ना, 200 के लिए जा सकते हैं, there is no problem in that. तो माइनर पोर्ट्स हो गए, तो हमारे पास हो गया 12 Major Ports और हो गया दूसरा इतने माइनर पोर्ट्स, ठीक है। अब रही बात कि Major Ports और माइनर पोर्ट्स अगर हम लोग ये बोलते हैं, पोर्ट्स का मतलब है तो इसको लेकर कुछ फर्क भी होगा। नाम से स्पष्ट है, मेजर का पोर्ट का मतलब हो गया बड़े पोर्ट, माइनर पोर्ट का हो गया मतलब छोटे पोर्ट्स, ठीक है ना, यानी कि हैंडलिंग उसकी कम होगी, कई इसमें से ऑपरेशनल होंगे, कई ऑपरेशनल नहीं होंगे, कई जो है शिपिंग मेरीटाइम में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होंगे, एटसेट्रा, ठीक है। तो उससे हमारा बहुत ज्यादा लेना देना नहीं है। जो Major Ports है हमारे पास है वो सारे के सारे जो है ऑपरेशनल हैं, ठीक है। लेकिन अभी एक फर्क यहां पे हमें समझना होगा जो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। जो Major Ports है उसका एडमिनिस्ट्रेशन किसके पास होता है, माइनर पोर्ट्स है उसका एडमिनिस्ट्रेशन किसके पास होता है, माइनर पोर्ट्स उसका एडमिनिस्ट्रेशन किसके पास होता है। तो यहां से सवाल बनने की गुंजाइश है, यहां पे आपको ट्रैप किया जा सकता है, you could be trapped right here. तो ये जानना जरूरी है कि जो मेजर पोर्ट का एडमिनिस्ट्रेशन है वो कौन करता है, माइनर पोर्ट का एडमिनिस्ट्रेशन कौन करता है। तो आप देखेंगे क्या कि जो Major Ports हैं हमारे पास, जितने भी Major Ports हैं, इन सबों का जो कंट्रोल होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल होता है, वो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के पास होता है, यानी कि यूनियन मिनिस्ट्री के पास होता है। मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग यानी कि सेंटर के पास होता है, यूनियन के पास होता है, यूनियन गवर्नमेंट के पास होता है, राइट। जबकि दूसरी तरफ देखेंगे क्या कि जो नॉन Major Ports हैं, that is called minor ports, जो माइनर पोर्ट्स हैं वो जो है वो रेस्पेक्टिव स्टेट बोर्ड्स होते हैं, मेरीटाइम बोर्ड्स होते हैं, स्टेट जो है respective respective state maritime boards होते हैं उनके अधीन होगा या स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में होता है, ज्यूरिसडिक्शन में आता है। यानी कि जो माइनर पोर्ट्स हैं वो स्टेट का मसला हो गया या स्टेट मेरीटाइम बोर्ड्स के अधीन ये जो है सो वो काम करेंगे, ऑपरेशन करेंगे, फंक्शनिंग करेंगे। <clears throat> तो ये दो चीजें जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी होंगी कि जो आपके पास जो Major Ports हैं उन Major Ports का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है वो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के पास होता है, और जो माइनर पोर्ट्स होते हैं इनका जो कंट्रोल होता है वो किसके पास होगा, स्टेट मेरीटाइम बोर्ड यानी कि स्टेट गवर्नमेंट के पास हुआ करता है, ठीक है। सो ये एडमिनिस्ट्रेटिव एस्पेक्ट है जिसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, रखना चाहिए भी, ठीक है sirs and ma'ams. So that is important for you to understand, right. चलिए इतनी बातें हो गई, नेक्स्ट आ जाइए। तो ये छोटी सी ब्रीफ जानकारी है जिसको याद रखना है कि नंबर जो है ट्वेल्व मेजर के हैं ट्वेल्व, और ये वन एटी फाइव आपका एज पर एनसीईआरटी, और जो आपके पास जो मिनिस्ट्री की वेबसाइट है वहां पर इसको बताया गया कि टू हंड्रेड आपके पास माइनर पोर्ट्स हैं। और एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल आपने देख लिया कि जो Major Ports हैं, ये जो Major Ports हैं ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसके पास होगा, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के पास होगा यानी कि सेंटर के पास होगा। और जो माइनर पोर्ट्स हैं ये रेस्पेक्टिव स्टेट मेरीटाइम बोर्ड्स के पास होगा या स्टेट गवर्नमेंट के पास होगा। That is important again, ठीक है। अगर अब हम लोग बात करें तो अभी हमने आपको बताया कि हमारे पास मोर देन 7500 जो है सौ किलोमीटर का यानी कि 7517 किलोमीटर का पूरा का पूरा कोस्ट लाइन है। तो इसका इंपॉर्टेंस इंडिया के लिए आपको समझ में आ रहा है। India is not a land locked country. India जो है भू आवेशित एक जो है राष्ट्र नहीं है, देश नहीं है, बल्कि ये तीन तरफ से सागरों से घिरा पड़ा हुआ है, ठीक है। और इंडिया का जो लोकेशन है वो बहुत ही एडवांटेजेस, एडवांटेजेस है, यानी कि इंडिया का जो लोकेशनल बेनिफिट है वो इंडिया को जो है इसके ट्रेड को लेकर के बहुत एडेड एडवांटेज प्रोवाइड करता है, एडवांटेज प्रोवाइड करता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो ओशनिक रूट्स है हमारे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारी इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। ओशियानिक रूट्स करेंगे play an important role in the transport sector and India's economy, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए और इकोनॉमी के लिए जो ओशियानिक रूट है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले, राइट। अगर हम लोग बात करें तो लगभग पंचानवे प्रतिशत यानी कि लगभग पचानवे परसेंट एज पर एनसीईआरटी, जो भी बात हम लोग कर रहे हैं, हमने कहा कि एनसीईआरटी आपके लिए ज्योग्राफी के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, तो गो बाय एनसीईआरटी। तो एक वक्त पचानवे परसेंट जो इंडिया का जो फॉरेन ट्रेड है बाय वॉल्यूम वो हम देखें कि ओशन के थ्रू होता है, एंड सेवनटीन परसेंट बाय वैल्यू अगर हम लोग बात करें बाय वैल्यू, ठीक है ना, तो ये जो है ये ओशन रूट्स के थ्रू होता है। पचानवे परसेंट बाय वॉल्यूम, ठीक है ना, वॉल्यूम से यानी कि जो सामान हमारा आना जाना होता है उसका पचानवे परसेंट हम लोग ओशन के थ्रू करते हैं, एंड जो सेवेंटी परसेंट है वो हमारा वैल्यू, वैल्यू जितना हमारा होता है वो ओशनिक रूट्स के थ्रू होता है, ठीक है, दैट इज इंपॉर्टेंट वन। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आप हाईलाइट करेंगे, that is very very important. So ninety five percent जो है सो वॉल्यूम में एंड सेवेंटी परसेंट आपका वैल्यू में जो हम लोग ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं या इकोनॉमी करते हैं, वो जो हमारा क्या है वो ओशन के थ्रू हो रहा है, मेरीटाइम हमारा ट्रेड हो रहा है, ठीक है।
Apart from international trade, अगर हम लोग बात करें कि इंटरनेशनल ट्रेड को छोड़ के, तो भारत का देखेंगे कि भारत के पास कई आर्चिपेलागो भी हैं, जैसे एक हो गया अंडमान निकोबार का, दूसरी तरफ लक्षद्वीप का। तो अब ये क्या है कि जो इंटरनेशनल ट्रेड के अलावा अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास इनका उद्देश्य क्या है कि जो हमारे आइलैंड्स हैं, आइलैंड्स जो आर्चिपेलागो या आर्चिपेलागो बोलते हैं ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को, तो उनके बीच में जो कम्युनिकेशन है यानी आना जाना करना होगा, that will be through the maritime, वो हम लोग क्या करेंगे समुद्र के रास्ते से ही कर पाएंगे, ठीक है ना। वो एक, एक, एक वायबल अपॉर्चुनिटी, ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है, and the rest of the country. दूसरा क्या है, ये जो आइलैंड्स है जितने भी, उसको मेन लैंड से जोड़ने के लिए, यानी कि इंडिया के मेन लैंड से जोड़ने के लिए हमारे पास एक माध्यम है, वो क्या है, वो है हमारा वो कार्गो, ठीक है ना, उसी सॉरी ये शिप, यानी शिप, बोट से ये सारी जो चीजें, फेरीज, उसके माध्यम से ही हम लोग कर सकते हैं। तो दूसरा इंपॉर्टेंस ये है। तो दो चीजें आपने देखी कि इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी हमारे लिए ये पोर्ट्स बहुत महत्वपूर्ण है, और दूसरा हमारे इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए, इंट्रा कम्युनिकेशन के लिए जो आर्चिपेलागो है और ये डिफरेंट आइलैंड्स हैं और जो मेनलैंड है, उनके बीच में इंट्रा कम्युनिकेशन के लिए भी हमारे लिए ये ओशियानिक रूट बहुत इंपॉर्टेंट है। So I believe you people could understand it and you could understand the importance of this oceanic route, right sir, sir ma'ams. चलिए अब इतनी बातें हो गई। अब ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट आपके पास यहां पर क्या है कि कुछ आपको जो है सो क्या दिखाया गया है, पोर्ट्स दिखाए गए हैं। इस पोर्ट्स में आप देखेंगे ये हाईलाइटेड है, इसको आपको मैं दिखा दे रहा हूं, ये देख लीजिए। यहां पर देखेंगे ये है कांडला, कांडला पोर्ट ये आपको देखने को मिल रहा है। यहां पर ये कांडला पोर्ट है, ये ध्यान रखिए, पहला पोर्ट हम लोग यही करने वाले हैं discuss, this is your Kandla port, ठीक है। दूसरा यहां से आइए, ये है मुंबई पोर्ट, ठीक है ना, मुंबई पोर्ट। अच्छा, ये कांडला पोर्ट को ध्यान में रखिएगा, ये जो अभी हमने शायद इंटरनेशनल रिलेशंस में भी कवर अप किया था, तो एक क्वेश्चन पूछा था, बताया था, बनाया था हम लोगों ने चाबहार पोर्ट को लेकर के। तो चाबहार पोर्ट को यहाँ बताया था कि किससे ये कनेक्ट करने की बात हुई थी, कांडला से, और इधर था मुंबई से। ऑप्शन में ऐसे थे ना, that was connected with the Kandla. ये बात होने वाली थी कि कांडला को चाबहार पोर्ट से 2017 में बात हो रही थी कि हम लोग कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना, कनेक्ट करेंगे। लेकिन इधर तो आपने देखा कि सारी बाजी ही पलट गई, पासा पलट गया, और इधर हमें कई बार डिप्लोमेटिक लेवल पे हमें कई बातें अभी करनी है, कई बातें अभी समझनी है, वो हमें करना पड़ेगा, क्योंकि देखेंगे चाबहार में ईरान के साथ अभी नेपाल के, ये चाइना के साथ संबंध भी ईरान के थोड़े इंप्रूव भी हो रहे हैं, जिसकी वजह से जो इंडिया है वो थोड़ा सा मार्जिनलाइज्ड हो गया है, थोड़ा सा मार्जिनलाइज्ड हो गया है, ठीक है सर एंड मैम। चलिए सभी लोग आ गए सर, सो थोड़ा सा मार्जिनलाइज्ड हो गया, राइट सर। तो ये सारे के सारे पोर्ट्स हैं, ये आप देख पा रहे हैं ये Kandla port, Mumbai port, Goa port, Mangalore port, Cochin, Tuticorin, Chennai, Visakhapatnam, Paradip, Kolkata and Haldia port, ठीक है। अब यहां आप देखिए कि जो कुछ पोर्ट्स हैं, कुछ आपको ध्यान में रखना है। जो ये मैंगलोर पोर्ट है दैट इज आर्टिफिशियल, आप इसको याद रखिए, ये प्रश्न पूछे जाते हैं। Tuticorin that is called artificial, Chennai artificial and Visakhapatnam artificial, यानी कि these are man made, man made ports हैं। बाकी जो रेस्ट ऑफ द पोर्ट्स हैं they are what, natural ports हैं, they are called natural ports, ठीक है। So Mangalore port, Tuticorin port, then Chennai port and uh, जो है Visakhapatnam, these are called artificial ports, these are called what, Artificial ports. ये कौन है? ये आर्टिफिशियल पोर्ट्स आपके पास अवेलेबल है, ठीक है sirs and ma'ams, very good. So आपको इसके बारे में भी ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, हम लोग बात करें, आगे मूव करते हुए चलते हैं। तो आप थोड़ा देखते रहिए, लोकेशन भी देखना बेहद जरूरी है। कई बार मैं आपसे बोलता हूं कि ज्योग्राफी जब भी आप पढ़ें तो कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। अब देखिए ज्योग्राफी में एक चीज बता देता हूं मैं कि जब मेंस राइटिंग करें तो तीन चीज, दो चीज बातें होती है ध्यान रखें, time and space, that is very important aspect. History में मैंने आपको बताया था कि हिस्ट्री में क्या ध्यान में रखना है कि हमारे पास चेंज एंड कंटिन्यूटी के मॉडल पे चीजों को देखना है, परिवर्तन और निरंतरता की चीजों को देखना है। इसी तरीके से ज्योग्राफी में जब भी हम कुछ अटेम्प्ट करते हैं तो हमें टाइम एंड स्पेस के लिमिट में सारी चीजों को देखना पड़ता है। ये ज्योग्राफिकल थॉट है, जब आप थॉट पढ़ेंगे ना तो टाइम एंड स्पेस के बारे में बहुत सारी चीजें आपको बताई, पढ़ना पड़ेगा आपको, और उसी के अकॉर्डिंग आपकी राइटिंग भी होनी चाहिए। कभी बात होगी तो मेंस के राइटिंग के ऊपर भी हम लोग चर्चा करेंगे ज्योग्राफी में, तो आपको मैं बताऊंगा कि कैसे सारी चीजों को लिखना चाहिए, क्योंकि आमतौर पे जैसे आपको प्रश्न लिखने के आता है जीएस में खास करके, तो आप क्या करते हैं, बिना किसी चीज का ध्यान में रखे हुए जीएस के पेपर में आप ऐसे लिख करके चले आते हैं, छोटा सा सौ, सौ, डेढ़ सौ शब्दों का, ढाई सौ शब्दों का ऐसे लिख के आ जाते हैं, तो ऐसे जैसे मार्क्स ही आपको मिलेंगे। अगर आपको अगर बढ़िया मार्क्स चाहिए तो आपको सारे तथ्यों को समझना पड़ेगा, तथ्यों का विश्लेषण भी टाइम एंड स्पेस के यानी कि टेम्पोरल कंटेक्स्ट में आपको क्या करना होगा, उसको डिस्कस करना पड़ेगा। You need to discuss all these things my dear friends, ठीक, ठीक है। तो इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, चर्चा करेंगे कभी। तो अभी हम लोग ये बात कर रहे थे, so this is the call the ports, right. So ये पोर्ट, पोर्ट्स आपने देख लिया। काम की बात ये हो गई कि आपको नॉर्थ टू साउथ का लोकेशन देखना है, नॉर्थ टू साउथ का लोकेशन दोनों ही कोस्ट पे देखना है, वेस्टर्न कोस्ट पे भी, ईस्टर्न कोस्ट पे भी। इसके अलावा कौन सा नेचुरल है, कौन सा मैनमेड है यानी कि आर्टिफिशियल है, इस बात को भी प्लीज और प्लीज ध्यान में जरूर रखिएगा। That is again very important for you guys, ठीक है। चलिए अब आगे आइए, हम लोग आगे बात करते हुए चलते हैं। आइए हम लोग कांडला के बारे में बात करते हैं। This is your Kandla port. पहला जो पोर्ट है that is in Gujarat, जिसके बारे में हमें बात करना है, that is called Kandla port, ठीक है। अब ये देखेंगे ये जो कांडला पोर्ट है यहाँ पे है, this is called Kandla port, ठीक है ना। ये आप देख पा रहे होंगे लोकेशन जो है वो कांडला पोर्ट का कहाँ है, ये आप देख लीजिए, ठीक है। ये इतनी बातें देख रहे हैं तो आप ये कांडला पोर्ट हो गया, ठीक है। कांडला पोर्ट हम लोगों ने देख लिया, this is called Kandla port, right. So this the red one is your Kandla port, ठीक है। अब आइए लोकेशन आपने, ये पूरा का पूरा आपका गुजरात है। अच्छा एक बात और करें कि जब भी मैं ये इस तरह की कुछ चीजों को बता रहा हूं ना, तो मैंने कल भी आपसे बताया था ज्योग्राफी में कि इन मैप्स को भी इंडिविजुअली देखा कीजिए, क्योंकि यूपीएससी ने कभी अपने ऑप्शनल पेपर में जब होता था, अभी आपके साथ सीसैट और जीएस हो रहा है, हमारे समय में सीसैट नहीं होता था, हमारे समय में सब्जेक्ट, कोई एक सब्जेक्ट आपको लेना होता था और एक जीएस का पेपर होता था, ठीक है। इसमें आप एक सब्जेक्ट लेते थे, तो उस समय क्या करता था, छोटे छोटे करके इस टाइप के मैप्स निकाल दिया जाता था और बोला जाता कि कहां ये कौन सा है, ये कौन सा लोकेशन है, एटसेट्रा। ऐसे वर्क्स में जीएस में भी मैप वर्क बहुत करवाया गया है, तो कभी भी ये परंपरा वापस यूपीएससी शुरू कर सकता है। तो डिफरेंट स्टेट्स के मैप को भी दिमाग में रखिएगा कि मैप किसका है, ठीक है। ये है आपके पास गुजरात, ये है आपके पास कांडला। तो हम लोग पहला जो बात करने जा रहे हैं कांडला पोर्ट में डिस्कस करने जा रहे हैं, that is called Kandla port, right. So अब ये कांडला पोर्ट आप देख पा रहे होंगे, इसका कुछ इमेज पहले देख लीजिए। This is called Kandla port, ये इमेज आपको दिख रहा होगा कांडला पोर्ट का। एक दो इमेजेस और मैं आपको दिखा दूं ताकि आपको लगे this is called Kandla port, ये पोर्ट आप देख पा रहे होंगे।
यहीं पर आकर के शिप्स, ये देखते होंगे ना, यहाँ पर रुकते हैं और यहीं से चीजों को ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है ना, क्योंकि ये शिप्स तो बहुत अंदर आकर के कोस्ट तक तो आ नहीं सकते, तो आपको ही एक्सटेंड करके क्या करना होता है, थोड़ा अंदर जाना होता है ताकि आप अनलोड और लोड का काम कर पाए, क्योंकि शिप को क्या कीजिए एम्बैंकमेंट चाहिए होता है, राइट। तो this is called Kandla port, right. अब आ जाइए हम देखते हैं। अब ये देखिए, आपने ये देखा होगा जो आप लोकेशन देख रहे थे कांड, ये कांडला पोर्ट का, तो आपको इससे कुछ अंदाजा लग गया होगा कि ये जो आपके पास है कांडला पोर्ट है, ये कहां लोकेटेड है। गल्फ ऑफ कैम्बे में लोकेटेड है, गल्फ ऑफ कच्छ में लोकेटेड है, ये आपको ध्यान करना था, ये याद रखिएगा, ये भी आपको कंफ्यूज करेगा। तो आपके पास पूरा का पूरा ज्योग्राफिकल लोकेशन आपके दिमाग में होना चाहिए। तो आप देखेंगे क्या कि जो कांडला पोर्ट है ये गल्फ ऑफ कच्छ में ये एस्टैब्लिश है, कांडला में नहीं, कांडला नीचे आ जाता है। आपको याद होगा कल हमने एक रिवर्स सिस्टम में कांडला के बारे में, वो कच्छ के बारे में हम लोग ये इसके, अ, कैम्बे के बारे में हमने बात किया, हम बात की खारी के बारे में बात किया था। This is called gulf of Kutch, ये गल्फ ऑफ कच्छ में लोकेटेड है, that is located in gulf of Kutch, ठीक है ना, ये कैम्बे में लोकेटेड नहीं है, ठीक है। सो एक तो पहली बात है जो आपको ध्यान में रखना है, जो कांडला पोर्ट है, जो अक्सर बच्चे मैंने देखा है जो गलती करके आते हैं, आपने लोकेशन देख भी लिया उसके बावजूद भी आपसे गलतियां होती हैं, उसके बावजूद भी आपसे गलतियां होती हैं, तो गलतियों करने की गुंजाइश नहीं है। आपको यह ध्यान में रखना है कि गल्फ ऑफ कच्छ है ये, this is called gulf of Kutch, ठीक है, जहां पर मैं कांडला पोर्ट आपका लोकेटेड है, ठीक है, और ये मेजर पोर्ट के रूप में ल-, जो है सो डेवलप किया गया है, just to cater the needs of western and northern parts of India, ठीक है। अब आपने देख लिया कि जो कांडला पोर्ट है वो किधर है, कांडला पोर्ट आपने देखा, तो अब देखेंगे क्या उसकी वजह से, उसके लोकेशनल एडवांटेज की वजह से ये दो जगहों के, आ, आ, जो नीड को केटर करता है। एक तो वेस्टर्न इंडिया, वेस्टर्न इंडिया का मतलब गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, etcetera, and northern India as well, ठीक है। तो जो कांडला पोर्ट है दैट क्या करता है, वेस्टर्न और नॉर्दर्न जो नॉर्थ वेस्टर्न जो पार्ट्स हैं कंट्री के, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट और जो वेस्टर्न पार्ट्स हैं, इनको क्या करता है, उनके इंटरेस्ट को केटर करता है, उसको जो है उसको केटर करेगा। साथ ही साथ ये क्या करता है कि आपने देखा है कि कांडला पोर्ट और इन दोनों के बीच में जो दूरी है वो थोड़ी सी कम है किसी मुंबई पोर्ट के बीच में। तो मुंबई जो हमारे पास पहले से एग्जिस्टिंग पोर्ट था, पहले से एग्जिस्टिंग पोर्ट है, पहले से था हमारे पास, तो सारा का सारा प्रेशर ब्रिटिश समय से ही था। बॉम्बे आपने देखा होगा, पूरी कहानी आपने बंबई में देखी है, बंगाल में देखी है, होता हुआ देखा आपने। तो पहले क्या था कि प्रेशर बहुत ज्यादा मुंबई पोर्ट पे हुआ करता था, तो मुंबई प्रेशर को आपने क्या किया, जो है कम करने के लिए कांडला पोर्ट को जो है सो डेवलप किया। तो इसके अलावा भी मुंबई उसके बावजूद भी बहुत ज्यादा बर्डन, बर्डन था, तो अभी नवा सेवा भी क्रिएट किया गया है ताकि मुंबई को कम से कम उसको लोड दिया जा सके, ठीक है। तो कांडला पोर्ट जो है वो क्या करेगा, रिड्यूस करता है प्रेशर ऑफ मुंबई पोर्ट, ठीक है ना, this is a thing. So ये क्या करेगा, रिड्यूस करेगा प्रेशर ऑफ किसको, मुंबई पोर्ट को, ठीक है। दूसरी बात, इसके ज्योग्राफिकल लोकेशन को देख करके ध्यान में आपकी कुछ बातें आ सकती हैं कि ये जो पोर्ट है ना, this is a tidal port. ये क्या है, एक ज्वारीय पोर्ट है, ये क्या है, टाइडल पोर्ट है, that is called a tidal port. So this is a tidal port, right sirs and ma'ams. अब ये टाइडल पोर्ट है, ये भी याद रखेंगे, ये भी सवाल एक बार एग्जाम में पूछा गया, जहां तक मैं रिकॉल कर पा रहा हूं कि इनमें से कौन एक टाइडल पोर्ट है, ये किसी पीसीएस में या किसी यूपीएससी के किसी एग्जामिनेशन में पूछा गया।
मैं यूपीएससी के किसी एग्जामिनेशन का मतलब अगर बोलूं तो एनडीए भी उसमें आता है, यूपीएससी एनडीए को भी कंडक्ट करवाती है, सीडीएस को भी करवाती है, सीएपीएफ को भी करवाती है और सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन को भी कवर करवाती है, जो जनरल स्टूडेंट्स होते हैं। मैं बात ये नहीं करता कि फॉरेस्ट सर्विस की बात नहीं कर रहा मैं, और जो स्पेसिफिक एग्जामिनेशन है जिसके लिए स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन की जरूरत पड़ती है, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा। तो एनडीए, ये सीडीएस, ये यूपीएससी कई एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाती है, एनडीए भी, सीडीएस भी, सीएपीएफ भी और यूपीएससी सिविल सर्विसेज भी, ठीक है। तो किसी न किसी एग्जामिनेशन में पूछा हुआ है कि कैसा, कौन सा इसमें टाइडल पोर्ट है, ठीक है। तो this is a tidal port Kandla. अब ये क्या है कि ये क्या करेगा, इससे मैक्सिमम हम देखेंगे क्या, जो कांडला पोर्ट है, कांडला पोर्ट के माध्यम से जो ट्रेड होता है वो किसका होता है, वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का होगा, पेट्रोलियम का भी, petroleum and petroleum products and इसके अलावा फर्टिलाइजर्स का होगा। ये सवाल भी एग्जामिनेशन में पूछा गया है कि इस किस पोर्ट के माध्यम से पेट्रोलियम, पेट्रोकेमिकल और फर्टिलाइजर्स का क्या होता है, वो ट्रेड किया जाता है, ठीक है। तो ये जो है ये ट्रेड किया जाता है या रिसीव करते हैं। तो यहां हम लोग क्या करते हैं, बाहर से पेट्रोलियम मंगवाते हैं, आपने देखा होगा, क्योंकि अगर आप लोकेशन देखेंगे इंडिया का और आपका गुजरात का, तो आप देखेंगे कि हमारे जस्ट बगल में पाकिस्तान, पाकिस्तान के बगल में जो है सो क्या कहते हैं जो ईरान, और ईरान के बाद उधर जब देखेंगे सारे जगह से हमारे यहाँ ऑयल आता ही आता है। तो कांडला पोर्ट हमारे लिए क्या है, पेट्रोलियम और पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स को रिसीव करने का, यानी कि हम वहां से मंगवाते हैं, इसका एक बढ़िया साधन है, और फर्टिलाइजर्स का। तो हमेशा ये एडवांस, ये पोर्ट मैंने शायद नहीं लिया है इंडिया का पूरा मैप, अदरवाइज मैं आपको कवर करके देखा था वर्ल्ड मैप पे कि कैसे जो है गुजरात है, गुजरात से ईरान कितनी नजदीक है, ईरान से फिर आप देखेंगे मिडिल ईस्ट हमारे पास नजदीक है, ठीक है। तो कांडला पोर्ट हमेशा रिसीव करेगा petroleum, petroleum products and fertilizers, ठीक है। इसके अलावा यहां पर क्या है कि इसके पोर्ट को, कांडला पोर्ट के प्रेशर को कम करने के लिए यहां पर मैं एक वादीनार, एक ऑफशोर टर्मिनल का जो है सो डेवलप किया गया ताकि जो कांडला पोर्ट है उसके प्रेशर को रिड्यूस किया जा सके। और ये जो कांडला पोर्ट है इसका नाम बदल करके अब दीनदयाल जो है पोर्ट ट्रस्ट कर दिया गया, दीनदयाल जो है पोर्ट ट्रस्ट कर दिया गया है। Kandla port is now renamed as. अगर आपको किसी पोर्ट का नाम बदलना है तो इसमें आपको क्या है, इंडिया का जो पोर्ट एक्ट है 1908 का, उसमें आपको बदलाव करना पड़ेगा। तो इंडिया का जो पोर्ट एक्ट है, इंडिया का इंडिया पोर्ट एक्ट ऑफ 1908, इसमें संशोधन करते हुए हमने कांडला पोर्ट का नाम बदल करके दीनदयाल जो है जो है पोर्ट ट्रस्ट कर दिया, पोर्ट ट्रस्ट कर दिया, ठीक है। So now India port act 1908 को हमने क्या किया है, इसी के अधीन हमने इसका नाम बदल करके, कांडला पोर्ट का नाम बदल करके दीनदयाल जो है पोर्ट ट्रस्ट कर दिया है। That has been developed, right sirs and ma'ams. Good afternoon everyone. मेरी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं? Is it okay? चीजों को नोट करते हुए चल रहे हैं, सभी लोग समझ पा रहे हैं? Good, great one. सभी लोग एक बार मुझे प्लीज बता दीजिए चीजें समझ में आ रही हैं नहीं आ रही हैं? सो, बने रहिए मेरे साथ। मैं सच बता रहा हूं कि किस वक्त कौन से सेक्शन से एक प्रश्न आपको दिख जाएगा ये पता नहीं है, ठीक है। चलिए, सो ये आपके लिए बेहद जरूरी है इन चीजों को आप देखें, राइट। चलिए, कांडला पोर्ट हम लोग बात कर रहे थे।
कांडला पोर्ट के बारे में हमने डिस्कशन कर लिया। अब आइए नेक्स्ट पोर्ट हम लोग बात करें तो आप ये देखते हैं Mumbai port. This is called your Mumbai port, this is your Mumbai. Kandla was here, Kandla यहां था, यहां पर मुंबई पोर्ट हमारे पास आ रहा है, this is called Mumbai port, ठीक है। अब आइए मुंबई पोर्ट, ठीक है, मुंबई पोर्ट हो गया हमारे पास। जिन जिन लोगों ने हमारे साथ श्योर शॉट का प्रोग्राम किया है, लॉन्च किया है, तो आप मुझे बताएं ईरान के चाबहार पोर्ट से जिन लोगों ने मेरे साथ श्योर शॉट इंटरनेशनल रिलेशंस के क्वेश्चन करें, वहां जब हमने डिस्कस किया था तो आप मुझे बताएं, एक कंटेक्स्ट आया था जहां मैंने एक्सप्लेन किया था कि जो ईरान का चाबहार पोर्ट है उससे कांडला की दूरी कितनी है और मुंबई की दूरी कितनी है। कौन मुझे बताएगा? मैं देखूं कि कौन मेरा अर्जुन है, किस कौन सा अर्जुन है जो मुझे ये बताएगा। जब हमने Unacademy के ऐप पे अभी क्लास लिया था इंटरनेशनल रिलेशंस का, तो मैंने जब डिस्कशन किया था चाबहार पोर्ट के बारे में इंडिया और ईरान के रिलेशंस में, तभी मैंने ये कहा था ये करंट में भी है, ये सारी चीजों को ध्यान रखिए। और क्वेश्चन भी था वहां पे मैंने फ्रेम किया था आपके लिए कि ईरान के चाबहार पोर्ट से लेकर के और कांडला तक की दूरी कितनी है और ईरान के चाबहार पोर्ट से लेकर के मुंबई की दूरी कितनी है। ये याद रखना जरूरी है आपके लिए, क्योंकि आपके लिए कौन बताएगा मुझे कितनी दूरी है। मैं देखूं कि कितने लोगों को याद है। I want your answer from your side कि कितनी दूरी है कांडला की और कितनी दूरी है मुंबई की from the Iran Chabahar port. कौन बताएगा मुझे? Who is going to tell me? कौन मुझे बताने जा रहा है? मैं वेट कर रहा हूं, तब तक मैं आगे बढ़ता भी हूं और मैं वेट कर रहा हूं कि आप में से कोई मुझे आंसर जरूर बताएगा। I am waiting for that, ठीक है। विदाउट नकल, नकल नहीं करना है, चोरी नहीं करनी है, ठीक है। तब तक आइए मैं आगे बताऊं। ये मुंबई पोर्ट का नजारा है जहां आप देख सकते हैं मुंबई पोर्ट, यहां आप देख पा रहे होंगे यहीं पर बड़े बड़े शिप आते हैं जो इनका होता है। यहाँ पर मैं लोड अनलोड का काम किया जाता है, ठीक है। शिप ये आप देख पा रहे होंगे, राइट। चलिए दूसरा आ जाइए, एक और इमेज मैं आपको दिखा दूं। Tech solution very good, and 1450 लावा 1450 किलोमीटर था, दैट्स ग्रेट वन। सो हाँ, टेक सॉल्यूशन इज राइट कि कांडला के तक की दूरी वन थाउजेंड किलोमीटर की थी एंड जो है सो मुंबई की 1450 किलोमीटर की थी। That's great one, that's really great, that's really great, congratulations guys, ठीक है। अब आइए हम लोग बात करते हैं मुंबई पोर्ट के बारे में। Now it's turn to discuss Mumbai port. Mumbai port के बारे में बात करें। मुंबई पोर्ट क्या है हमारे पास? ये एक तो नेचुरल हार्बर है, नेचुरल हार्बर है, ठीक है ना। एंड ये जो है ये लार्जेस्ट यानी कि biggest port of the country है, biggest port of the country है, biggest port of the country, natural harbour है और सबसे बड़ा पोर्ट है ये इंडिया का। और ये बिजिएस्ट पोर्ट इन इंडिया भी माना जाता है। ये सबसे ज्यादा जो है जो आपके देखेंगे जो बिजिएस्ट पोर्ट है वो इंडिया ही का जो है मुंबई पोर्ट ही है, मुंबई पोर्ट, ठीक है ना। समझ पा रहे हैं सभी लोग? मुंबई पोर्ट आपका बिजिएस्ट पोर्ट भारत में माना जाता है, ठीक, लार्जेस्ट भी, biggest I mean, and the natural harbour भी है, ठीक है। और ये जो है आपके पास अगर हम लोग बात करें तो अभी हमको मैंने कुछ देर पहले बताया भी था कि ये दो कुछ लोकेशंस हैं, जैसे कांडला का लोकेशन हो गया, मुंबई का लोकेशन हो गया, ये बहुत ही एडवांटेजियस लोकेशंस के हैं। बहुत एडवांटेजियस लोकेशन का मतलब क्या है कि ये जो पोर्ट है मुंबई पोर्ट है वो क्या है, मिडिल ईस्ट, मिडिल ईस्ट के बहुत क्लोज है, मिडिल ईस्ट के क्लोज है, ठीक है। मेडिटेरेनियन यानी कि भूमध्य सागर जितने भी कंट्रीज हैं, भूमध्य सागरीय कंट्रीज हैं, उनके बहुत करीब है।
नॉर्थ अफ्रीका के बहुत करीब है, नॉर्थ अफ्रीका के करीब है, और इसी थ्रू देखेंगे नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप से भी ये बहुत ज्यादा करीब माना जाता है, ठीक है ना, in comparison to the other parts of the country, ठीक है। सो मिडिल ईस्ट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मेडिटेरियन कंट्रीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, नॉर्थ अफ्रीका भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, अमेरिका एंड यूरोप से भी ये क्या करता है, अपनी क्लोजनेस रखता है। तो the major share of countries overseas trade is carried out here, right here, ठीक है। तो अब ये देखेंगे क्या कि इसकी जो क्लोजनेस है जो आप देखेंगे वो आपके पास जो मेजर ब्लॉक्स भी बनते हैं मिडिल ईस्ट के अंदर, वो उनके साथ भी, अफ्रीकन कंट्रीज के साथ भी, यूरोप के साथ भी और अमेरिका के साथ भी कंपैरेटिवली ये सबसे नियरेस्ट पोर्ट माना जाता है। इसकी वजह से इसका इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है और यही कारण है कि ये हमारे यहाँ एक बिजिएस्ट पोर्ट के रूप में डेवलप किया है। The port is 20 kilometre long and 6 to 10 kilometre wide with 54 berths and has the country's largest oil terminal. और यहां पर भारत का सबसे बड़ा लार्जेस्ट ऑयल टर्मिनल भी है, ऑयल टर्मिनल भी है, राइट सर्स एंड मैम्स, ठीक है, ठीक है। नहीं नहीं Sonu Singh, it is not tidal port, ये नेचुरल पोर्ट में, ठीक है। टाइडल का मतलब ज्वार, ये पोर्ट है, ये नेचुरल पोर्ट है, ठीक है। So country's largest port oil terminal, right sirs and ma'ams, ठीक है। अब आइए MP, Maharashtra, Gujarat, UP and parts of Rajasthan constitute the main hinterland of the Mumbai. अब मुंबई के लिए अब देखेंगे हिंटरलैंड के रूप में जो काम करता है, जो स्टेट्स हैं, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र पूरा, पूरा Gujarat, UP and parts of Rajasthan, इसके लिए जो है मेन हिंटरलैंड के रूप में ये काम करता है, ठीक है सर्स एंड मैम्स। चलिए इतनी बातें हो गई, सो ये हमने देख लिया, that is important one. So Mumbai port आपने देख लिया। अब ये मुंबई पोर्ट अभी हम लोग देखें तो ये आपने देख लिया मुंबई पोर्ट। अब आइए दूसरा हम लोग देखते हैं, यही पर मुंबई पोर्ट की प्रेशर को कम करने के लिए नवा सेवा में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को डेवलप किया गया है, जेएनटी इसको बोलते हैं, Jawaharlal Nehru port trust at Nhava Sheva, यानी कि मुंबई के प्रेशर को कम करने के लिए इस पोर्ट का डेवलपमेंट किया गया है, ठीक है ना, इसका डेवलपमेंट किया गया है। तो आइए इसके बारे में भी हम लोग बात कर लें, ये क्या है सर और क्या इसके अंदर बातें कही गई है। सो, ये जो है एक सैटेलाइट पोर्ट के रूप में डेवलप किया गया है to relieve the pressure of Mumbai port, यानी मुंबई पोर्ट के सैटेलाइट पोर्ट के रूप में इसको क्या किया गया है। जैसे आपने ज्योग्राफी में सैटेलाइट टाउन्स पढ़ा होगा, इसी तरीके से सैटेलाइट पोर्ट्स भी है, यानी कि जो मुंबई पोर्ट है इसके प्रेशर को कम करने के लिए इस सैटेलाइट पोर्ट के रूप में नवा सेवा पोर्ट को क्रिएट किया गया है, ठीक है ना। और ये जो है वो भारत का लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है, ये लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है किसका, इंडिया का लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है इंडिया का। और साथ ही साथ ये इंडिया का लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है। भी आपने देखा क्या कि मुंबई बिजिएस्ट है, सबसे बड़ा है, ठीक है, और इसके प्रेशर को कम करने के लिए अगर किया गया है, डेवलप किया जा रहा है, तो डेफिनेटली यहां पर क्या है कि लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट होगा, लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट होगा, ये इसमें किया गया। सो मुंबई पोर्ट का ये सैटेलाइट पोर्ट है के रूप में इसको डेवलप किया गया है, राइट सर एंड मैम्स। आ जाइए, अब ये देखिए आप लोग यहां पे देख पा रहे होंगे ये मार्मोगांव पोर्ट, ये दो पोर्ट है जो हमें बात करना होगा। कल हम लोगों ने जो रिवर्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे रिवर्स के बारे में कल हम लोगों ने बात किया था ना, कुछ रिवर्स के बारे में जो हमने बात करी थी, किस तरफ हमने बात किया था, जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स में हमने आपको एक निमोनिक्स दिया था, समानता, लूनी समानता, लूनी, उसके साबरमती, माही, नर्मदा और तापी, ये बताया था ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। इसके अलावा मैंने बताया कई छोटी छोटी नदियां भी हैं जो वेस्ट फ्लोइंग हैं। काम की बात आ जाएंगी। आज हमारे पास एक नदी होगा जुआरी, ठीक है ना, कल दो हमने पढ़ा था गोवा में, जुआरी और मांडोवी, आपको याद होगा होगा जुआरी और मांडोवी। तो आप देखेंगे क्या इनमें से जो है सो गोवा में भी जो पोर्ट्स हैं उसमें कुछ पोर्ट हैं वो जुआरी के माउथ पर में बनेगा। जुआरी आपको याद होगा, ये जुआरी नदी भी आपके एग्जामिनेशन में पूछ लिया गया। That is again very important sirs and ma'ams. So Marmagao port के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं, दैट इज इन गोवा, ठीक है। अब ये देखेंगे क्या जो मार्मोगाओ पोर्ट है ना, ये एंट्रेंस ऑफ, ये आपको बताया एस्चुरी, जो जुआरी एस्चुरी है यहां पर डेवलप किया गया। आपको याद होगा कल हमने डिस्कशन किया था कि जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं, जो पश्चिम की तरफ प्रवाहित होने वाली जो नदियां हैं, वो एस्चुरी का निर्माण करती हैं। क्यों करती हैं, ये सारी चीजें हमने बताई थी आपको। और जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं वो क्या कहते हैं, डेल्टा का फॉर्मेशन करती हैं। पूरा साइंटिफिक, पूरा ज्योग्राफिकल जो है फैक्टर्स हमने डिस्कस किया था कि क्यों एस्चुरी का इधर निर्माण होता है, क्यों उस तरफ जो है सो डेल्टा का निर्माण किया जाता है। तो जहां पर जुआरी नदी, जुआरी और मांडवी कल दो नदियां हमने आपसे बताई थी जो कि वेस्ट फ्लोइंग है। अब याद आ रहा है आपको वेस्ट पश्चिम की तरफ प्रवाहित होने वाली नदियां और महत्वपूर्ण नदियां जो कि जनरली हम लोग जुआरी नदी को कंसीडर नहीं करते हैं, बट मैंने कहा था कि एनसीईआरटी में ध्यान में रखिएगा। अब इसी जुआरी पोर्ट के एस्चुरी पे यानी कि मुहाने पे इस मार्मोगाओ पोर्ट का निर्माण किया गया है। Marmagao port that is in Goa, ठीक है। सो आप समझ पाते हैं कि how much it is important. कल हमने कहा था, आपको याद होगा, ठीक है। सो ये क्या है, मार्मोगाओ पोर्ट जुआरी एस्चुरी के करीब है और ये नेचुरल हार्बर है, नेचुरल हार्बर है गोवा के लिए, ठीक है ना, नेचुरल हार्बर है, ठीक है। अब इसको रिमॉडल किया गया था 1961 में और यहां से हम अगर बात करें तो अब ये एक चीज ध्यान में रखिएगा, ये अक्सर कंफ्यूजन क्रिएट करता है और यूपीएससी ने इसे अपने किसी एग्जामिनेशन में पूछा हुआ है। ये पूछा हुआ है कि यहां से जो है आयरन ओर का एक्सपोर्ट होता है और ये एक्सपोर्ट कहां होता है, जापान में होता है। अब आप ये देखें, आपके दिमाग में कुछ बातें खटक सकती हैं कि ये है वेस्ट कोस्ट और जापान हमारा पड़ता है इधर की तरफ, ठीक है। तो यहां से किसी की पोर्ट के थ्रू हमारे पास क्या हो, जापान के साथ ट्रेड होना चाहिए या एक्सपोर्ट होना चाहिए आयरन ओर का, यहां से क्यों करते हैं? तो इसके पीछे ज्योग्राफिकल फैक्टर्स भी है। जब माइंस एंड मिनरल्स में आपको पढ़ाऊंगा उस वक्त मैं आपको बताऊंगा इन सारी चीजों के बारे में, ठीक है। तो यहां पर क्या है सर कि ये जो मर्मोगाओ है जो गोवा में है, यहां से जापान के लिए हमारे यहाँ क्या होता है, आयरन ओर एक्सपोर्ट किया जाता है। That is from the west coast, not from the east coast. ये हमारे यहाँ ये याद रखिएगा, ये आपके लिए कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है, इसलिए इस बात को भी याद रखना बेहद जरूरी है। That is quite important for you to understand कि यहां से इंडिया का जो है आयरन ओर एक्सपोर्ट किया जाता है टू जापान, ठीक है सर मैम।
Right sir and ma'ams, so ये हमने देख लिया iron ore export to Japan हो गया, राइट। इतनी बातें हो गई हमारे पास, आयरन ओर एक्सपोर्ट्स हो गया। अब यहां देखेंगे क्या कि कोंकण रेलवे का निर्माण किया गया। कोंकण रेलवे आपने देखा है, कोंकण आप जानते हैं वेस्टर्न कोस्ट पे है, गोवा भी उसमें शामिल आता है कोंकण पोर्ट में, कोंकण रेलवे के अधीन। तो जो कोंकण रेलवे का जब निर्माण किया गया तो इसका जो हिंटरलैंड है, यानी कि जो सर्विस प्रोवाइड करेगा यह मरमगांव पोर्ट, वो क्या हो गया, ये बढ़ गया, एक्सटेंड कर गया हिंटरलैंड, ठीक है। जब कोंकण रेलवे की वजह से आपने देखा ही होगा कि जब हमें हिंटरलैंड को क्या करना, एक्सपैंड करना होता है, तो यहां पे हम क्या करते हैं, अपना रेलवे का कंस्ट्रक्शन, रोडवे का कंस्ट्रक्शन करते हैं, जिसकी वजह से जो हिंटरलैंड है, यानी कि जो इसका कवरेज, व्यापक कवरेज है, वो बढ़ जाता है, वो कवरेज व्यापक हो जाता है, ठीक है। तो इसके मरमुगांव में के जो मरमगांव है, जो है आपका पोर्ट है, इसका हिंटरलैंड में आता है कर्नाटका, गोवा, सदर्न महाराष्ट्र, ये इसके जो है सो किसमें आते हैं, इसके हिंटरलैंड में आते हैं, जहां पर ये इसको इंटरेस्ट को केटर करता है। So that is very important. Zuari estuary आपने कई चीजों को रेट कर लिया, कल आपने रिवर सिस्टम इसीलिए मैंने पहले पढ़ाया था, आज मैंने पासेस इसलिए सुबह सुबह पढ़ाया ताकि आपको कुछ चीजें को ध्यान में रखें, क्योंकि आपको दिखाया था मैंने कुछ चीजों की, पाल घाट, भौर घाट, ये जो आपके पास, ठीक है, बोर घाट है, इसमें देखिएगा कि केवल रोडवे ही नहीं बल्कि रेलवे टनल्स वगैरह भी बनाए गए हैं, ठीक है, इसकी भी जरूरत हमें आगे पड़ेगी। सो ऐसा नहीं मैंने आपसे कहा था कि कुछ भी मैंने रैंडम आपको नहीं करवा रहा हूं, सारी चीजों का होने का मतलब है, ठीक है ना, सारी चीजों को मैं आपको काम से आप बहुत रिलेट करके हुए आपको पढ़ा रहा हूं, ताकि आपके लिए जो चीजें, जो मुझे इकोनॉमिक जो ज्योग्राफी का एस्पेक्ट है वो मुझे फोकस करना है, मैं आपको उस तरफ लेके चल रहा हूं, ठीक है। और जो ट्राइब्स मैंने शुरू किया है उसमें ह्यूमन ज्योग्राफी के ऊपर बात कर रहा हूं मैं। आपने देखा होगा कि आप लोग सारे लोग सारे अच्छे टीचर्स हैं, they all are teaching you well, चाहे वो प्रवीण सर हो, चाहे वो आपके, आ, अपने सिद्धार्थ सर हो या फिर आपके रोहन सर हो, they are teaching you everything, that physical aspect, ठीक है। तो मुझे लगा कि that is an important aspect जो कि मैं आपको कवर अप करवा सकता हूँ, that is called economic and human geography, जहां से क्वेश्चन बनते भी हैं, तो इसलिए मैंने आप जस्ट पिक दिस, ठीक है। तो मैंने अपनी तरफ से ये एंड किया, तो आप पढ़ें ताकि आप वेवार्ड ना हो। बाकी सारे टीचर्स अच्छे हैं, प्रवीण सर बहुत अच्छे टीचर हैं, सिद्धार्थ सर बहुत अच्छे टीचर हैं, रोहन सर भी बहुत अच्छे टीचर हैं, you can go with them. और यहाँ पर अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं that is we are going to discuss your what, ये हम लोग बात करें क्या, ये हम बात करेंगे ह्यूमन ज्योग्राफी और जो है इकोनॉमिक ज्योग्राफी के एस्पेक्ट पे, ठीक है ना। So generally we people avoid it, ठीक है ना। हम लोग जब ज्योग्राफी में बात करते हैं तो जनरली ये एस्पेक्ट हमारा मिसिंग होता है, so that I am going to focus for you people, ठीक है। So this, this has some sense, right. चलिए, सो आपने देख लिया ये मरमगांव के बाद आपने देखा ये क्या बात, ये न्यू बैंगलोर पोर्ट के बारे में हमें बात करना है। न्यू बैंगलोर पोर्ट ये आप देख पा रहे होंगे, this is the location of New Mangalore. ये मैप थोड़ा सा गलत हो गया है, this is not the right map, ठीक है। यहाँ मैं एक मिनट देख लूं, मैं आपको बता दूं कि this is India, it's not India, this is all like India, ठीक है ना।
ये हमारा पूरा इंडिया है, दिस इज लाइक इंडिया, ठीक है। ये पूरा इंडिया हमारे पास है, Mangalore port, right. Mangalore port हम लोग देख लेते हैं। सो मैंगलोर पोर्ट हमारा हो गया, ये इसका लोकेशन हमने देख लिया, राइट। अब आ जाइए, it is located in the state of Karnataka and caters to the needs of export of iron ore and iron concentrates, ठीक है। अब ये जो नी-, जो आपके पास है, ये जो मैंगलोर पोर्ट है, ये कर्नाटका में अवस्थित है, दैट इज इन कर्नाटका। और ये क्या करता है कि export of iron ore and iron concentrates के नीड को ये पूरा करता है, ठीक है ना, यहां से होता है। इसके अलावा यहां हम देखेंगे कि ये फर्टिलाइजर में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में, एडेबल ऑयल्स में, कॉफी में, टी, वुड, पल्प जो है, यार्न में, ग्रेनाइट स्टोन्स एंड मोलासेस, इन सब में भी ट्रेड करता है, ठीक है। और ये जो कर्नाटका का major hinterland of this port है, जो न्यू मैंगलोर है, ये कर्नाटका का मेजर हिंटरलैंड पोर्ट है, ठीक है सर्स एंड मैम्स। चलिए, दैट्स ग्रेट वन। तो ये हम लोगों ने कर लिया, छोटा सा है इसके बारे में information, nothing specific about it, बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये कर्नाटका के आयरन आयरन ओर कंसंट्रेट्स के एक्सपोर्ट को क्या करता है, वो केटर को इंटरेस्ट को सर्वाइव करता है, ठीक है। अब आ जाइए ओल्ड कोची, ये था हमारा, ये हम लोग देख रहे हैं कोची पोर्ट के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, that is called Kochi port, ठीक है। कोची पोर्ट के बारे में हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं, what is all called Kochi port, right sirs and ma'ams. चलिए अभी देखिए कोची पोर्ट क्या है, ये ओल्ड कोची पोर्ट हुआ करता था अरेबियन सी की तरफ, ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है। अब आ जाइए हम लोग देखते हैं कोची पोर्ट। ये जो है वेम्बानाड कयाल, आप पढ़ेंगे ज्योग्राफी में ही जब पढ़ेंगे तो कयाल के बारे में आपको पढ़ना होगा, that is called backward, back water, ठीक है ना। ये क्या होता है, बैकवार्ड हो, बैक वाटर होता है, ठीक है ना, बैक वाटर ये हमारे पास, ठीक है, बैक वाटर है, ठीक है। तो ये जो कयाल है, क्या है वेम्बानाड कयाल, ये आप जानते हैं वेम्बानाड के बारे में, दैट इज इंपॉर्टेंट वन, जो आप लोग जानते भी होंगे प्रोबेबली। सो वेम्बानाड, ये कयाल, ये वेम्बानाड कयाल में है, situated at the head of Vembanad Kayal. So Kochi port कहां पे है, वेम्बानाड कयाल में है। Popularly known as queen of the Arabian Sea, it is a natural harbour, और इसको हम लोग बोलते हैं ये queen of other Arabian Sea है, queen of the Arabian Sea इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, कोची को। And it is Kochi is known as queen of Arabian Sea, और ये नेचुरल हार्बर है। और इसका लोकेशनल एडवांटेज क्या है ना कि it is very close to Suez Colombo route, ठीक है ना, स्वेज जो है और कोलंबो रूट है इसके बहुत करीब है, ये बहुत करीब है, it is close to Suez Colombo route. तो इसका एक एडवांटेज ये आता है, it's very close to Suez Colombo route, that is the important one. And it caters the need of Kerala, southern Karnataka, southern west Tamil Nadu. ये इनके इंटरेस्ट को, इनके नीड को ये क्या करता है, पूरा करेगा, केरला को, सदर्न कर्नाटका को एंड साउथ वेस्टर्न तमिलनाडु को ये करेगा, ठीक है। So close to Suez and Colombo route, that is important one, जो आपको ये फैक्ट को याद रखना होगा sirs and ma'ams, right sir. चलिए हो गया इतना सारे लोगों का, दैट्स ग्रेट वन। चलिए हो गया, ये हमने देख लिया, आ जाइए अब आइए हम लोग बात करें कोलकाता पोर्ट। ये आप देख पा रहे होंगे, this is called Kolkata port, this is here your Kolkata port, ठीक है, this is your Kolkata port, ठीक है।
अब आइए देखते हैं कोलकाता पोर्ट में क्या है सब। It is located on the Hooghly river, ठीक है ना, Hooghly river, it is located on the Hooghly river. 128 kilometre inland from the Bay of Bengal है ये, ठीक है ना, 128 kilometre. It is located on the Hooghly river, 128 kilometre inland from the Bay of Bengal है, ठीक है। Like the Mumbai port, this port was developed by the British, ठीक है। अब देखेंगे जिस तरीके से मुंबई पोर्ट को अंग्रेजों ने डेवलप किया था, उसी तरीके से इस पोर्ट का भी डेवलपमेंट का काम किसने किया था, अंग्रेजों ने किया था, ठीक है। कोलकाता के पास इनिशियल एडवांटेज था being the capital of British India, क्योंकि आपको मालूम है कि भारत जो में जो है दिल्ली राजधानी होने से पहले अंग्रेजों के समय में कोलकाता राजधानी हुआ करती थी, तो इसका अपना एक लोकेशनल एडवांटेजेस था, ठीक है ना। सो ये आप देख पा रहे हैं, ठीक है, लोकेशनल एडवांटेज था, developed by the Britishers. Kolkata had the initial advantage of being the capital of British India. अब port has lost significance considerably, लेकिन अब इसका उतना महत्व नहीं रह गया, इसका महत्व थोड़ा कम हो गया। इसके पीछे का कारण क्या है, क्योंकि कई पोर्ट्स यहाँ पर बनाई दिए गए हैं जो कि इसके जो ट्रैफिक होता था उसको डाइवर्ट कर दिया गया। जैसे अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर तो विशाखापत्तनम है, पारादीप है, और इसका जो सैटेलाइट पोर्ट खुद का है कोलकाता का, that is called Haldia. तो इन पोर्ट्स के डेवलपमेंट होने की वजह से जो कलकत्ता का इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंस है वो थोड़ा सा क्या हो गया, वो कम हो गया। कलकत्ता पोर्ट का जो हार्बर था उसका इंपॉर्टेंस कम हुआ हो गया है। जबकि ब्रिटिश इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो इस पोर्ट का बहुत ज्यादा महत्व हुआ करता था, क्योंकि जो अंग्रेजों की राजधानी थी that was Calcutta before the, before Delhi, यानी कि 1912 से पहले जो राजधानी होती थी वो कलकत्ता राजधानी होती थी भारत की। तो जाहिर सी बात है कि यहां पर मैं क्या होगा, ट्रैफिक थोड़ा ज्यादा फ्लो करेगा। So Kolkata port now, <clears throat> Kolkata port is also confronted with the problem of silt accumulation in the Hooghly river which provides link to the sea. अब देखें कलकत्ता पोर्ट के साथ एक और प्रॉब्लम है कि हुगली आके मिलती है और हुगली अपने साथ सेडिमेंटेशन बहुत ज्यादा लेके आती है। तो सेडिमेंट लेके आएगी तो जो बेड है ना, जो रिवर बेड है जिसके साथ ये कनेक्ट होता है हुगली के साथ, ये जो कलकत्ता पोर्ट कनेक्ट होता था इस हुगली रिवर के साथ, तो इसमें देखेंगे कि प्रॉब्लम क्या होता है कि यहां पर सिल्ट का एक्यूमुलेशन बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो पानी छिछला हो जाएगा। इसका मतलब जो सिप है होगा ना, जिसको वाट गहरा पानी चाहिए वो मिल नहीं पाएगा, तो सिप के लिए ट्रांसपोर्टेशन के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अदरवाइज आप डिसिल्टेशन का काम हमेशा करते रहे, तो इसकी वजह से ये जो है सो एडवांटेजेस नहीं रह गया। इट का जो हिंटरलैंड है वो यूपी है, बिहार है, झारखंड है, वेस्ट बंगाल है, सिक्किम है और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है। ये तो आप समझ पा रहे होंगे। इसके अलावा ये एक्सपोर्ट फैसिलिटी ऑल्सो प्रोवाइड करता है कि जो हमारे कुछ लैंडलॉक कंट्री हैं, हमारे पड़ोसी राष्ट्र हैं, जैसे नेपाल हो गया, भूटान हो गया, जो लैंडलॉक कंट्रीज हैं उनके साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशंस भी हैं, तो उनके लिए भी ये क्या करता है, पोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल करवाता है। तो ये दोनों बातें आपने देख ली कि इसका लोकेशनल एडवांटेजेस क्या था पहले, ठीक है ना, और हमारे जो पड़ोसी राष्ट्र हैं भूटान और नेपाल, उनके लिए भी पोर्ट का काम करता है। हुगली बहुत ज्यादा अपने साथ सिल्ट लेकर आती है, जो हुगली रिवर इसको सी से कनेक्ट करती है, कलकत्ता पोर्ट से कनेक्ट करती है, उसमें सिल्टेशन का प्रॉब्लम रहता है, तो इसकी वजह से इसमें प्रॉब्लम आना शुरू हो गया। और दूसरा, इसका प्रेशर इसलिए भी कम हो गया क्योंकि इसका जो है सैटेलाइट पोर्ट हल्दिया, हल्दिया उसको डेवलप कर लिया गया, साथ ही साथ जो विशाखापट्टनम और जो पारादीप पोर्ट हैं उनको भी डेवलप किया गया, जिसकी वजह से कोलकाता का इंपॉर्टेंस डिक्लाइन कर गया है, ठीक है।
सो कलकत्ता पोर्ट हम लोगों ने देख लिया, we talked about this Calcutta port, right sir. अब आ जाइए हल्दिया को हम लोग देखते हैं, दैट इज कॉल्ड हल्दिया, ठीक है। ये आप हल्दिया देख पा रहे होंगे। अब ये देखिएगा, ये पूरा का पूरा ये सुंदरबन का डेल्टा है, ये पूरा सुंदरबन का डेल्टा आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसी में ये जो आप ये देख पा रहे होंगे, यहां पर आप देखिएगा, दिस इज कॉल्ड, ये जो है Haldia port, this is Haldia port, ठीक है, समझ पा रहे हैं। ये, ये हो गया हल्दिया पोर्ट, ठीक है, सभी लोग समझ गए, this is called Haldia port. अब इस हल्दिया पोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो है कलकत्ता से 105 किलोमीटर दूर है, ठीक है ना। एंड ये क्या करेगा, कलकत्ता पोर्ट का जो कंजेशन था, जो ट्रैफिक था, उसको ये क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, उसको कम करेगा। और ये हैंडल करता है आयरन ओर में, कोल में, पेट्रोलियम। आयरन ओर करने के पीछे का तर्क भी है, बगल में झारखंड है, उड़ीसा है, ये तमाम चीजें आप देख पा रहे होंगे। तो iron ore, iron ore, coal, petroleum, petroleum products, Assam, Digboi आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो petroleum, petroleum products, fertiliser, jute, jute produce and cotton and cotton yarn, इन सभी का ये कार्गो का हैंडलिंग करता है। Iron ore, petroleum, petroleum products, ठीक है ना। असम, दिग्बोई वगैरह ये आप सभी लोग आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है। आयरन ओर भी आप समझ रहे हैं, कोल भी समझ रहे हैं, ठीक है। फर्टिलाइजर्स, जूट, जूट बरौनी रिफाइनरी से आता है, ये सॉरी फर्टिलाइजर, जूट हो गया, जूट प्रोडक्ट्स हो गया, कॉटन, कॉटन यार्न, यानी कि सारी चीजें। अगर आपने ज्योग्राफी को तरीके से पढ़ा होगा तो ज्योग्राफी में जितने भी इकोनॉमिक ज्योग्राफी में एस्पेक्ट हैं, आपने देखा होगा कि जूट जो है बंगाल के आसपास के इलाके में बहुत ज्यादा होता था, बंगाल हो या हमारा अभी बांग्लादेश हो गया हो, ठीक है, यहीं पर जूट का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता था। उसके बाद देखेंगे आयरन ओर झारखंड हमारे पास बगल में ही है, कोल झारखंड हमारे पास है, पेट्रोलियम, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स ये आप देखेंगे असम दिग्बोई है, फर्टिलाइजर्स के बारे में आप देखेंगे बरौनी रिफाइनरी है, जूट प्रोड्यूस हो गया, कॉटन एंड कॉटन यार्ड भी आपके पास यहाँ पर अवेलेबल है पहले से ही, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो लोकेशन है बंगाल का, वहां पर कॉटन और जूट जो है सो डोमिनेट करता हुआ आपको दिखाई देता है, ठीक है। तो हल्दिया पोर्ट इन सारी चीजों में डील करने का काम करेगा। अब ये नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे पारादीप पोर्ट के बारे में, that is called Paradip port, ठीक है ना। पारादीप पोर्ट आप ये देख पा रहे होंगे, <clears throat> so this is called Paradip port, this is called Paradip port, ठीक है। अब आइए हम लोग बात करते हैं, ये जो है उड़ीसा में लोकेटेड है, ठीक है, और ये जो है ये सिचुएटेड है कहां पे, महानदी डेल्टा के पास सिचुएटेड है, महानदी डेल्टा, महानदी डेल्टा के पास है ये सिचुएटेड। मैंने कहा ना कि हर एक फिजिकल एस्पेक्ट, सोशल एस्पेक्ट और जितने भी जो हैं, ठीक है, इन सभी को क्या करते हैं हम लोग को इसको डिस्कस करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसके जितने भी एस्पेक्ट हैं उन सारे एस्पेक्ट्स को हम लोग को बात करना पड़ेगा। Yes, it's a riverine port, ये तो नाम ही आपको हल्दिया ये पता है, Subrata, Subrata that's right, it's a riverine port, there is no problem in that, ठीक है। So it is situated in the Mahanadi delta, ठीक है, और ये कटक से लगभग, कटक से लगभग 100 किलोमीटर दूर है। अब ये जो डीपेस्ट हार्बर माना जाता है आज पर एनसीईआरटी, ठीक है ना, एनसीईआरटी में ये डीपेस्ट हार्बर बनाया जाता है, लेकिन कुछ जगहों पे पढ़ेंगे तो विशाखापत्तनम को जो है डीपेस्ट पोर्ट बनाया बोला गया है, ठीक है। तो हम लोग कहीं कोई गलती अगर होती है, कहीं कोई प्रॉब्लम अगर होता है, तो हमें एनसीईआरटी को फॉलो करना पड़ता है। So we are following NCERT, ठीक है ना। सो डीपेस्ट हार्बर माना गया है ये, ठीक है, और पोर्ट में बोला जाता है कि जो विशाखापत्तनम है, कई जगहों पे देखेंगे कि वो डीपेस्ट माना जाता है। सो पारादीप डीपेस्ट हार्बर है, specially situated to handle very large vessels. It has been developed mainly to large scale export of iron ore को हैंडल करने के लिए। Orissa, Chhattisgarh, Jharkhand are the parts of its hinterland, ठीक है ना। और ये नेचुरल हार्बर है, ये नेचुरल हार्बर है, ठीक है। सो उड़ीसा, आप जानते हैं छत्तीसगढ़ और झारखंड ये सब आयरन ओर के लिए जाना जाता है, तो export of iron ore is very important aspect जो पारादीप पोर्ट का है, ठीक है। और यहाँ पर डीपेस्ट हार्बर को बोला गया एनसीईआरटी किताब में, अदरवाइज आप देखें कई जगहों पे तो विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम के बारे में आपको किताबों में अवेलेबल आपको मिलेगा पत्तनम, ठीक है। But we will go by NCERT हमेशा, क्योंकि कहीं भी अगर कुछ भी अगर कोई दिक्कत अगर आती है तो एनसीईआरटी को हमेशा प्रेफर किया जाता है, हमेशा NCERT is preferred, right sir, ठीक है। चलिए आ जाइए, ठीक है sir and ma'ams. So this is your Visakhapatnam port in Andhra Pradesh, इसके बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं। ये लैंडलॉक्ड हार्बर है, ठीक है ना, ये इसको बोलते हैं प्रोटेक्टेड है, ये याद रखिए बहुत प्रोटेक्टेड है हार्बर माना जाता है, लैंडलॉक्ड हार्बर है, डॉल्फिन नोज इसके आगे है, ठीक है। सो लैंडलॉक्ड हार्बर है, connected to the sea by a channel cut through solid rock and sand, ठीक है ना। सो यहीं पर डॉल्फिन नोज भी आपको यहां बोला जाता है, डॉल्फिन नोज की अवेलेबिलिटी है, dolphin nose, dolphin nose, dolphin nose, ठीक है ना, यहां पे मिलता है। तो ये लैंडलॉक्ड है, ये पूरा का पूरा जो है ये लैंडलॉक्ड हार्बर है आपके पास, connected to the sea by a channel cut through solid rock and sand से, ठीक है। इसका जो आउटर हार्बर है ये डेवलप किया गया किसके लिए, आयरन ओर के लिए, टू जापान ऑल्सो, ठीक है ना। एक तो आपने मर्मोगांव देखा था और दूसरा आपके पास जो है विशाखापत्तनम आप देख रहे हैं टू जापान, ठीक है, पेट्रोलियम एंड जनरल कार्गो। और ये आंध्र प्रदेश और Telangana are the main hinterland for this port, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सो हो गया, आपने देखा कि जापान के लिए जो आयरन ओर है आपने वेस्टर्न कोस्ट पे भी देखा मार्मोगांव से, और ईस्टर्न कोस्ट पे आप देख रहे हैं विशाखापत्तनम से जापान के लिए क्या जा रहा है, आयरन ओर जा रहा है, petroleum and general cargo. Andhra Pradesh और तेलंगाना इसके मेन हिंटरलैंड में आते हैं, ठीक है। चलिए इतनी बातें हो गई सर्स एंड मैम्स, फटाफट आज हम लोग देख लें चेन्नई पोर्ट के बारे में देख लें। This is your Chennai port, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा चेन्नई पोर्ट हो गया, इधर से हम लोग कल कोलकाता हो गया, हल्दिया हो गया, हल्दिया, कोलकाता, पारादीप, विशाखापट्टनम एंड now Chennai, ठीक है। ये सभी लोग समझ पा रहे हैं, तो ऐसे इसको देखते हुए चलिए, ठीक है। सो चेन्नई पोर्ट ये क्या है, one of the oldest ports of eastern coast है, one of the oldest, the oldest नहीं है, one of the oldest ports, ठीक है ना, इंडिया में। और ये आर्टिफिशियल है, that is artificial, जिसको बिल्ड किया गया था, बिल्ट इन 1859 में, ठीक है। और it is not much suitable for large ship because of shallow water near the coast. लेकिन आप जानते हैं कि जो लार्ज, जो बड़े बड़े शिप होते हैं ना, जो बड़े बड़े शिप होते हैं, उसके लिए ये सही नहीं है, सही नहीं माना जाता है। It is not suitable, not suitable, not much suitable, not much suitable for large ships because of the shallow waters near the coast. अब शैलो वाटर है, इसके करीब आप देखेंगे यहाँ पे शैलो वाटर मिलता है, इसलिए ये जो है बड़े बड़े जहाजों के लिए सुटेबल नहीं माना जाता है। और इसका मेन जो हिंटरलैंड है वो तमिलनाडु और पुडुचेरी है, और भारत का सेकंड बिजिएस्ट पोर्ट माना जाता है। This is the second busiest port of India, ये सेकंड बिजिएस्ट पोर्ट माना जाता है, राइट सर्स एंड मैम्स। चलिए इतनी बातें हो गई, नेक्स्ट आ जाइए।
अब आइए हम लोग बात करें एन्नौर पोर्ट के बारे में, ठीक है ना। ये जो कामराजा जो पोर्ट है ये चेन्नई के बगल में, यहीं पर इसको एन्नौर पोर्ट को ये डेवलप किया गया, ठीक है ना। सो ये चेन्नई पोर्ट, इसी को जो है सपोर्ट करने के लिए एन्नौर पोर्ट को डेवलप किया गया, just to support this Chennai port, ठीक है। तो एन्नौर पोर्ट ये न्यूली डेवलप पोर्ट है तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में, and has been constructed 25 kilometre north of the Chennai to relieve the pressure of Chennai port. अब ये यहाँ देखिए सर, ये याद कर लीजिएगा, दिस इज नॉर्थ, और लोकेशन में भी आपको दिख रहा है दिस इज नॉर्थ। ऐसा नहीं कि एन्नौर को दे दे मार्क करने के लिए चेन्नई और एन्नौर में, तूतीकॉर्न में, तो आप कंफ्यूजन में आ जाए। So this is Ennore, Chennai and then इधर तूतीकॉर्न है, ठीक है। तो ये सीक्वेंस याद रखिएगा हमेशा कि नॉर्थ टू साउथ का जो भी, जो भी इसका जो, आ, ये है, आ, आई मीन, आ, ऑर्डर है, ये आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। That should be very very clear sirs and ma'ams, ठीक है ना। तो आप देखिएगा ये एन्नौर पोर्ट हो गया जो कामराजा पोर्ट है, इसके नीचे जस्ट देखेंगे चेन्नई पोर्ट, इसके नीचे आप देखेंगे तूतीकॉर्न पोर्ट। तो आपको ये लोकेशंस आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होना बेहद बेहद जरूरी है। अगर लोकेशन क्लियर नहीं रहेगा तो अगर कभी ज्योग्राफी चीजें लोकेशन की ही है, लोकेशन मैटर करता है, अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ी अगर हो गई तो फिर दिक्कत हो सकती है, ठीक है ना। चलिए सर, इतनी बातें हो गई सर। तो यह एन्नौर, चेन्नई एंड तूतीकॉर्न, तो ये हमने बताया कि ये जो है एन्नौर पोर्ट, ये भारत का पहला कॉर्पोरेटाइज्ड, कॉर्पोरेटाइज्ड जो पोर्ट है, यानी कि प्राइवेट सेक्टर के हाथों में, फर्स्ट कॉर्पोर-, कॉर्पोरेटाइज्ड पोर्ट्स हैं ये आपके पास, और ये चेन्नई के प्रेशर को रिलीव करने के लिए बनाया गया, that is in Tamil Nadu, this is just north to Chennai, Chennai port के जस्ट उत्तर में है, ये जस्ट उत्तर में है, इसको बस आपको ध्यान में रखना है सर्स एंड मैप्स, ठीक है। डन, इतनी बातें हो गई, ठीक है। अब आइए एन्नौर पोर्ट के बाद आइए हम लोग देखते हैं तूतीकॉर्न पोर्ट के बारे में। तूतीकॉर्न पोर्ट भी आपने देख लिया, देखिएगा यहां पर आपके चेन्नई, यहां पर Ennore port, this is Chennai port, and then this is your Tuticorin port, यहां हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, that is also in Tamil Nadu, ठीक है। तो ये भी आपके पास है, तूतीकॉर्न पोर्ट के बारे में बात कर लें। ये जो है ये भी जो है डेवलप किया गया है कि चेन्नई के पोर्ट को, अ, प्रेशर को रिलीव करने के लिए। और चेन्नई में आप जानते हैं कि चेन्नई में बड़े-बड़े जहाज नहीं आ सकते जस्ट बिकॉज कि जो वाटर है वो शैलो है। ये याद रखिएगा, ये सारी बातों को मैं बता रहा हूँ, ज्योग्राफिकल जो फैक्टर्स है वो कॉजेज में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में बना के दिया जा सकता है। सो क्या है चेन्नई पोर्ट है, तो इसको डिलीव क्या है, रिलीव करने के लिए प्रेशर चेन्नई पोर्ट को, ठीक है। और ये डील क्या करता है कार्गो में, तो कोल देखेंगे, सॉल्ट देखेंगे, फूड ग्रेन्स देखेंगे, एडिबल ऑयल्स देखेंगे, शुगर, फर्टिलाइजर्स और पेट्रोकेमिकल, पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट्स हैं, पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स, इन सबों में ये क्या करता है, डील करता है। दैट्स कॉल्ड तूतीकॉर्न पोर्ट, ठीक है ना, कोरिन पोर्ट, राइट सर मैप्स। तो ये आपके पास ये सारे के सारे मैप थे जिसको हम लोगों ने कर लिया। इसमें आप देखेंगे कि हमें 12 करना था, ग्यारह, ये 13 कैसे हो गया, हमने 12 ही Major Ports है ना। तो एन्नौर पोर्ट जो है ना वो एक तरीके से आप देखेंगे चेन्नई पोर्ट का ही एक पार्ट इसको माना जाता है, ठीक है। सो इसीलिए उसको हम लोग थर्टींथ में कंसिडर नहीं करेंगे, लेकिन हमने यहाँ नंबरिंग सीक्वेंसिंग के लिए तो 13 कर दिया गया, राइट। आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है, अदरवाइज 12 मेजर पोर्ट ही आपके यहाँ कंसीडर किए जाते हैं, ठीक है। सो इतना हो गया। अब एक बार ये सारे का सारे मैप का जो है लोकेशन देख लेंगे, ठीक है, ये आप देख लीजिएगा सारा का सारा जो मैप का लोकेशन है, that is very very important sirs and ma'ams, ठीक है, ये आप यहाँ देख लेंगे, दैट इज इंपॉर्टेंट वन।
ठीक है, ये सारा का सारा जो लोग हैं, ये सारे के सारे लोग, ये आप देखेंगे, ये पोर्ट्स का लोकेशन आप ये देख लीजिए, ये सारा दिख रहा है। कांडला, मुंबई, जवाहरलाल नेहरू, पणजी, मार्मुगांव, मैंगलोर, कोचिन, तुतिकॉन, कामराजर, ये सारे के सारे Major Ports आपके पास यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना, सारे के सारे पोर्ट्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, सभी लोग समझ पा रहे हैं। So these are the major ports, ठीक है सर, सभी लोग समझ गए, that's a great one, ठीक है। So these are the maps of, uh, sea of major ports, ठीक है। अभी देखेंगे एक फोर्टीन्थ पोर्ट को जो है कैबिनेट ने अभी मंजूरी दी है फरवरी 2020 में, ठीक है ना। ये आप देखेंगे ये जो है लैंड होल्डर्स पोर्ट बनाया जा रहा है महाराष्ट्र में। ये है आपके पास कौन सा, वाधवन, जो वाधावन है महाराष्ट्र में पोर्ट, इसको बनाया गया फोर्टीन मेजर पोर्ट को कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है सेटिंग ऑफ, uh, जो है सो नेक्स्ट मेजर पोर्ट है that Vadhavan in Maharashtra in February 2020, Vadhavan port, ठीक है ना। और लैंडलॉर्ड मॉडल पे ये काम करने वाला है, ठीक है ना। सो लैंडलॉर्ड मॉडल पे ये काम करेगा, राइट सर्स एंड मैम्स। चलिए हो गया इतनी बातों को, ठीक है, चलिए done sirs and ma'ams. And this is your port again, ये आप देख लीजिए एक बार फिर से, जितने भी पोर्ट्स हैं वो सारा लोकेशन आपको दिख जाएगा। कांडला पोर्ट है यहाँ पे, मुंबई पोर्ट है, यहीं पर देखेंगे ये नवा सेवा पोर्ट है, मार्मुगांव है, मैंगलोर पोर्ट है, कोचिन है, तूतीकॉर्न है। तूतीकॉर्न के बाद आपको देखना है ये चेन्नई देखना है, फिर आपको देखना है एन्नौर, ये एन्नौर पोर्ट हो गया, ये चेन्नई पोर्ट हो गया, ये तूतीकॉर्न हो गया। इसके बाद आप यहाँ से बढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे, ये पारादीप हो गया, ये कोलकाता हो गया, और यहाँ पे है हल्दिया आपके पास, this called Haldia, where is that Bengal, there is your Haldia के आसपास, ठीक है ना, there is हल्दिया, ठीक है, यहीं पे हल्दिया है हमारे पास है, ठीक है, ये हल्दिया है भी हल्दिया। तो आप ये लोकेशंस ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना, ये रखना आपके लिए बेहद जरूरी है। सो आपको यहाँ दिया जा सकता है <clears throat> Paradip, यहाँ पे विशाखापत्तनम भी एक मिशिंग है, तो विशाखापत्तनम यहाँ पर डाल लीजिए, विशाखापत्तनम। तो यहाँ पर पारादीप हो गया, एनौर, चेन्नई, कैरिकाल, तूतीकॉर्न, ठीक है। तो जिसे मैंने मार्क किया है ना उसको याद रखिए, एक कृष्णापट्टनम आप रख लीजिए, यहीं पर विशाखापत्तनम आप डाल दीजिएगा। तो कोलकाता, हल्दिया, पारादीप, विशाखापत्तनम, एन्नौर, चेन्नई, तूतीकॉर्न, इधर हो गया कोचिन, मैंगलोर, मार्मोगांव, मुंबई, this is your Kandla. <laughs> Kandla के लिए हमेशा याद रखिएगा, लोग अक्सर इसको यहां समझते हैं, this is not, यहां पे है ये कांडला पोर्ट, ठीक है। So this is not Khambhat के Khari, so that is very very important sirs and ma'ams. So how was the class, I believe you must have enjoyed this. So Kandla port, ये सारी चीजें ये मैंने यहाँ पर कर दी हैं, इसको लिखने की जरूरत नहीं है, that's done. So Pawan sir के साथ जुड़े रहिए सर्स एंड मैम्स। और अभी हम लोग बात करने वाले हैं कितने बजे, तो अभी थोड़ी देर में हम लोग बात करेंगे, 2 बजे हम लोग बात करेंगे अपने एनवायरनमेंट की पहली क्लास में Unacademy के ऐप पे फोकस फॉर प्रीलिम्स के लिए। तो जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, मेरा कोड ज्वाइन करके फ्री कंटेंट के लिए, फ्री क्लासेस के लिए Unacademy पे अभी जुड़ जाइए। आज एनवायरनमेंट की पहली क्लास है जहां एमसीक्यू के माध्यम से हम सारी चीजों को करने वाले हैं, ठीक है ना। और फिर इसके बाद हम लोग मेंस आंसर राइटिंग पे चैप्टर वाइज डिस्कशन करते हुए चलेंगे। So this is I have taken. तो हर कोई काम अचानक से नहीं होता है कि आपने अभी शुरू कर दिया और अभी आपने आपकी राइटिंग इंप्रूव हो जाएगी या अभी आपने कोई काम करना शुरू कर दिया, that is not possible, ऐसे संभव ही नहीं है। We cannot do that way, हम लोग नहीं कर सकते। तो हमें प्रोग्रेसिवली धीरे धीरे करके काम करना होगा, धीरे धीरे करके आगे हमें बात करना होगा, धीरे धीरे चल करके हमें सारे काम करने होंगे। तो अभी जो मेरा प्रयास है, मैंने आपसे कहा है कि फोकस फॉर द प्रीलिम्स, ये उन सारे लोगों के लिए फाउंडेशन का काम कर रहा है जिनको 2022 या 23 में देना है। आपको धीरे धीरे इसका मजा समझ में आएगा।
Then इसके बाद फिर हम, हम लोग बात करेंगे 21 वालों के लिए प्रैक्टिस का काम कर रहा है। इसके बाद मैं कुछ और शुरू करूंगा, that would be related to your sure shot for prelims 2021 के लिए, but it is important for everyone. हर कोई आदमी Unacademy के ऐप पे जुड़िए, मेरे साथ जुड़िए, मेरा कोड अप्लाई करके आइए फ्री कोड के लिए, PAWAN10 जो मेरा कोड है, इसी कोड को अप्लाई करें आप, ठीक है ना। ये जो कोड है PAWAN10 का, इसको अप्लाई कीजिए, अप्लाई करके आप हमारे साथ मूव कीजिए, आप आइए यहाँ आगे इसको ज्वाइन कीजिए। ये कॉम्बैट का है, कॉम्बैट को आपको ज्वाइन करना है, हर एक संडे को होता है, संडे को 11 बजे आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, यानी कल भी आपके 11 बजे ये आपका चलेगा सेशन, राइट सर एंड मैम्स। चलिए, so how was the session, please give me your feedback. आप दीजिए, कमेंट कीजिए, क्लास को लाइक और शेयर कीजिए। कोई कमेंट नहीं लिखते, कुछ भी नहीं बताते, मुझे पता नहीं चल पा रहा है कि आप लोग क्या फील कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, कितना ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी सारी चीजें अभी मैं, आ, Telegram Group पे फिर मैं डिस्कशन करूंगा आप लोगों के साथ, then I could understand कि क्या है। बाकी आप लोग यहाँ पर फीडबैक जरूर दिया कीजिए, नीचे कमेंट जरूर लिखिए ताकि मुझे आइडिया लगे कि हाँ, और मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर और करने का प्रयास कर सकूं, ठीक है सर। सो मिलते हैं अभी नेक्स्ट क्लास में, till then bye bye, take care everyone, with lots of love and blessings, enjoy your time, take care everyone.